दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने आधार कार्ड में घर बैठे ही अपने date of birth को कैसे सुधार सकते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं, यानी कि how to change date of birth in Aadhaar card या फिर आधार कार्ड में date of birth change कैसे करें online. तो दोस्तों, अगर आपको जाना है कि आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे अपने date of birth को सुधार सकते हैं या फिर चेंज करवा सकते हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, आधार कार्ड में online अपना date of birth change करने के लिए या फिर सुधारने के लिए, अपडेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपना फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस वेबसाइट पे आना है। मैं इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा। इसमें दोस्तों आपको सबसे पहले लॉगिन पे क्लिक करके इसमें लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे ऊपर में आप देख सकते हैं आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। उसके बाद एक कैप्चा कोड आपको दिखता है, इस कैप्चा कोड को एंटर करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे यानी कि जो आधार कार्ड से लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को डाल के यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर लिंक नहीं है तो मैं उस पर वीडियो बना के रखा हुआ हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा। अब सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। फिर पाँच से दस सेकंड के अंदर आपके उस मोबाइल नंबर पे वो छः डिजिट का एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को सिंपली दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पे एंटर करना है और एंटर करने के बाद आपको सिंपली लॉगिन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं मैं इस वेबसाइट पे लॉगिन हो चुका हूँ। सबसे ऊपर में आपको डाउनलोड आधार मिलता है, फिर order Aadhaar PVC card and update Aadhaar online. जी हाँ, तो दोस्तों मैंने तीनों पे वीडियो बना के रखा हुआ है। अगर आपको इन videos को भी देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इन तीनों videos का भी लिंक दे दूंगा। अब आपको सिंपली यहाँ पे हमें जो है date of birth सुधारना है, अपडेट करना है, तो सिंपली आपको अपडेट आधार online पे क्लिक कर देना है। अब जैसे दोस्तों इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने नेक्स्ट विंडो ओपन हो जाएगी। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ से आपको दिखाया जाएगा कि आपका जो date of birth है वो कितने दिनों में अपडेट हो जाएगा। जैसे कि आप देखते हैं पाँच से सात दिनों के अंदर आपका जो date of birth है वो अपडेट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। आपको simply proceed to update Aadhaar पे क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप क्या क्या चीज़ अपडेट कर सकते हैं, जैसे कि आप वो देख सकते हैं name, date of birth, gender, address. तो दोस्तों मैंने यहाँ पे date of birth के बारे में तो अभी मैं बता रहा हूँ, नेम और एड्रेस के भी बारे में मैंने आपको बताया है, तो मैं उसका भी लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिलहाल में हमें जो है date of birth सुधारना है तो simply date of birth select करके आपको प्रोसीड टू अपडेट आधार पर क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना जो करंट डेट, यहाँ पे date of birth होगा वो दिख जाएगा। दोस्तों मैंने उसको ब्लर कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको न्यू date of birth जो डालना है सिंपली उस पर क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना ईयर सेलेक्ट करना पड़ेगा, जो भी ईयर का में आपको आपका बर्थ हुआ है। तो सिंपली आपको ईयर सेलेक्ट करना, फिर डेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सिंपली दोस्तों आपको सेट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे सेट पे क्लिक करते हैं तो आपका जो न्यू date of birth है यहाँ पे ऐड हो चुकी है। अब आपको select valid supporting document type पे क्लिक करके यहाँ से आप जो है अपना यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। एक जैसे कि यहाँ birth certificate, PAN card, passport, जो भी आपको करना है, तो मैंने पैन कार्ड सेलेक्ट किया।
उसके बाद आपको view details and upload document पे क्लिक करके यहाँ पे कंटिन्यू टू अपलोड पे क्लिक करके आपने जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया हुआ होगा उसका फोटो आपको सिंपली यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आप जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नेक्स्ट विंडो ओपन हो जाएगी और वहां पे आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं आप यहां से पेमेंट करेंगे वही आपको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने को बताया जा रहा है, तो आपको सिंपली इसको सिलेक्ट करना है और फिर से आपको मेक पेमेंट पे सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट विंडो ओपन हो चुकी है। ऊपर में आपको चूज ये पेमेंट ऑप्शन पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे दिखा आपको दिखाई दे रहा होगा और फिफ्टी रुपीज़ का आपको पेमेंट करना है वो भी आप देख सकते हैं। अब नीचे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं कि कौन कौन से आप किस चीज़ के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं, जैसे कि credit card, debit card, net banking, wallet, Paytm और यहाँ पे यूपीआई। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से मैं पेटीएम से करूंगा पेमेंट, तो सिंपली मैं पेटीएम पे क्लिक करता हूँ। इस पे आपको क्लिक करने के बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना पेटीएम नंबर एंटर करना है, आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है और इस तरह से आपका वैलेट बैलेंस दिख जाएगा। आपको पे फिफ्टी रुपीज़ पे क्लिक करके यहाँ से जो है आपको अपना पेमेंट सक्सेसफुल करना है। जैसे कि देखते हैं मेरा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो चुकी है दोस्तों। यहाँ पे कुछ सेकंड तक आपको वेट करना है और यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है, मेरा पेमेंट सक्सेस हो चुका है। अब यहाँ पे आप ऊपर में देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेस हो चुका है, पेमेंट डेट एंड टाइम आप देख सकते हैं और अमाउंट देख सकते हैं। अब डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आधार कार्ड के द्वारा एक रिसिप्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने डाउनलोड कर लिया, मैं इसको अगर ओपन करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको आधार नंबर दिखेगा, फिर एस आर एन नंबर दिखेगा दोस्तों, यहाँ पे डेट एंड टाइम दिख जाएगा, पेमेंट एंड ट्रांजैक्शन आईडी दिख जाएगा, सारा आपको यहाँ पे डिटेल्स देखने को मिल जाता है। अब अगर आप बैक करते हैं और नीचे करते हैं, यहाँ से भी आप अपना जो है पेमेंट हिस्ट्री देख सकते हैं। जैसे कि मैंने क्लिक किया, एस आर एन नंबर आपको दिखेगा, मैंने उसको ब्लर कर दिया है। ट्रांजैक्शन यहाँ आप देख सकते हैं आप सक्सेस हो चुका है। और अगर आप व्यू पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आपका हमारा ट्रांजैक्शन हिस्ट्री होगा। जी हाँ तो दोस्तों, इस तरह से जो है आप अपने आधार कार्ड में online तरीके से अपना डेट ऑफ बर्थ अपडेट कर सकते हैं या फिर सुधार सकते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे जो है आप online घर बैठे ही सिर्फ दो मिनट के अंदर अपना डेट ऑफ बर्थ को अपडेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं और पाँच से सात दिनों के अंदर आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो अपडेट हो जाएगा आपके आधार कार्ड में। और दोस्तों मैंने आधार कार्ड पे और भी videos बनाए हैं, जैसे कि आप आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक कैसे कर सकते हैं या फिर आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपको इन videos को देखना है तो मैं इधर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, इधर आई बटन में भी लिंक दे दूंगा, तो आप उन videos को भी देख सकते हैं। फिलहाल में दोस्तों अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास जरूर से शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर से प्रेस कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ इस तरह को भी इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।